दागकर खबर के नियोजम से मैं आपके साथ हूँ अक्रम रईस खान आपको पता है छे अप्रेल को यानि के कल जब भारतिय जंता पार्टी का इस्थापना दिवसा उस दिन देश के पांच राजियों में चुनाओ हुए हैं बंगाल में तीसे चरण का मतदान हुआ है इसके अलावा तीसरे और आखरी चरण का मतदान असम में हो गया केरल में भी चुनाओ संपन हो चुका है पुनुचेरी में भी कली संपन हो गया और तमिलाडू में भी संपन हो चुका है अब ले देके कहां बचा बंगाल में का के नगर पंचायत के जो भी हैं सब को ले जाके महां पे जोक रखा अज वर्तवान समय की इस्तिति यह बताई जाती है कि महां कोई होटल या लॉज खाली नहीं है बड़े-बड़े मकान कि रहे ले रखें बड़ी-बड़ी सारी गाड़ियां कि ले रखें बहुत सारी गा आइक जेपी नड़ा छो भारतिय जन्टा पाट के रास्टी अध्यकस है नेहीं उतर रहे हैं उक्षु क्या कुं बात कर लेते हैं प्रधानमत्री को लेकर मंगलवार का दिन्ता प्रधानमत्री पहुचे पहले हावडा में उन्होंने कहा कि मैं आज डूब गया हूँ इस जन सेला में इस प्यार में उनकी जबानी सुन लिजिए दोस्तों आपका प्यार मेरी सर अंखो पर आज इस बार बंगाल के हर कोने में जिस प्रकार से आशिडवात की वर्षा हो रही है आपके प्रेम में कोई भीग जा इतना तो मैं समझता हूँ आपने तो मुझे अपने प्रेम में डुबो दिया है भाई जो सुन लिए आपने इसके बाद वो कुछ वियार पहुँचे और कुछ वियार पहुँचके उन्होंने का कि दिदी आज कल कह रही है क्या भारतिय जन्ता पार्टी कोई भगवान है भाजपा कोई भगवान है जिससे के वो कह रही है कि वो जीत गई है लेकिन दिदी आप ये जन सेलाब देखो आज बच्चा बच्चा बता सकता है कि भारतिय जन्ता पार्टी जीत रही है सुन लिजे उनके जबाने देखें दीदी पूठ रही है हम भगवान है क्या हमें विजय का कैसे पता चल गया लेकिन दीदी ओ दीदी चुनाओ में कौन हार रहा है कौन जीत रहा है ये पता करने के लिए भगवान को कश्ट देने की जरूरत नहीं है कि ये जो जनता जनार्दन है न वो ही भगवान का रूप होती है अरे जनता जनार्दन का चहरा दे करके पता चलता है कि हवा का रूख क्या है यही तो इश्वर का उतार है और दूसरा दिदी आधर्णिय दिदी दूसरी बात जो है कि चुनाम नतीजों का पता कैसे चलता है अनुमान कैसे लगता है एक तो आपका गुसा आपकी नाराज़्गी आपका व्यावार आपकी भाणी इन सब को देखकर एक बच्चा भी बता सकता है कि दिदी टी-म-सी यह दोनों चीज़ें आपके सामने रखने का मकसद यह है कि आप अपने माइन को सैट करें और यह सोच लें कि भारतिये जनता पार्टी जो है बंगाल में जीत रही है परधान मंत्री नरेंद्र मोदी खुलम खुला पब्लिक दिखा के यह दावा कर रहे है खुले मंच से देख लीजिए यह क्यों हो रहा है अब क्या हो रहा है वो आपके सामने रख देते हैं सोंबार का दिन था जैसा मैंने बताया भारतिये जनता पार्टी के राष्ट्रिये अध्यक्स हैं उनकी हुगली में तीन रेलिया होनी थी कितनी जी तीन लेकिन वह हुगली में एक भी को संबोधित करने नहीं पहुचे एक रेली को उन्होंने फोन के सब्सक्राइब किया और दो रेलियों में तो उन्होंने रेलियों को रद ही करा दिया और खबर जो बताई गई भारतिये जनतापाटि के निताओं के साहब राष्टी एध्यक्स होना राजदानी दिली जान है उनको एक इमर्जेंसी मिटिंग करनी है अपात काल कोई बैठक करनी है इसलिए वो चले गए लेकिन दोपैर को बो तो कलकत्ता में नजर आगे तो सवाल खड़ा होना लाजमी था टीमसी वालों ने सवाल खड़ा कर दिया कि भाई या भीड नीजूटी इसलिए जेपी लेना चाहिए आपको कि हुगली में चोथे चरण के तहट 10 अपरेल को मतदान होगा यानि के वहां मतदान नहीं हुआ है तो आप देखेगा कि हिंदुस्तान और नव बाराइट टैम्स क्या लिखते हैं यह आपके सामने हिंदुस्तान और नव बाराइट टैम्स का हालम र सिनमपूर में इनको एक जनसभा को संबोधित करना था लेकिन इवा नहीं गया इन्होंने फॉन पर ही इन्होंने जो है काम चला लिया फॉन पर बात करके 20 मिनट तक इसके अलावा सोमार की सुभा ही इनको श्रीराम एक जगा पढ़ती है श्रीरामपूर वहां पर जाके इ संबोधित करने जाना था लेकिन यह वहां पर भी नहीं गए आपके सामने हिंदुस्तान नव भारत टाइम्स और जनसत्ता जैसे जो है अख़बारों की कटिंग मैंने रख दी है लेकिन बावजूद इसके कहा जा रहा था कि वह तो इमर्जेंसी मिटिंग में शामिल होने के लिए दिली चले घए हैं वह दोपैर को नजर आते हैं कॉलकाटा में क्या कर रहे थे कॉलकाटा में वह थोड़ा सा देख लीजे बाकाइदा 4 किलो मेटर लंबा रोड़ शो किया है उन्होंने चार किलो मेटर लंबा रोड़ चो और यह रोड़ शो अनौने टॉली जो जगा पड़ती है जहांसे गायक और फिर उसके बाद नेता बने फिर उसके बाद सांसद बने फिर उसके बाद केंद्रिय राज्य मंत्री inland सुप्रियो और अब यो है वो विदान सबह का चुनाव लड़ रहे है मतलब थानेदार जो है वो दरोगा बनने के लिए चुनाव लड़ रहा है खर जाने दीजिए उनका परसनल मैटर हो सकता है तो उनके लिए परचार किया इसके अलावा यहीं की एक सीर पढ़ती है बेहालापूर वहां से एक अभिनेत्री है जो बताया जारा बंगाल की अभि रेलियां क्यों आजो है कैंसेल कर दी क्यों रद कर दी क्या परधान मंतरी सही बोल रहे है कि जन सहलाब उमड़ गया है और जो है वो जनता जो है भगवान के रूप में बोल रही है या जेपी नड़ा की जो रेलिया रद हुई है वहां भी क्या जनता भगवान के रूप म रद कर दी गई हैं सबाल उठना तो लाजमी है बाकिया आप सोचिएगा बने रहेगा धाकर खबर के साथ फिलाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं खबर को लाइक कर सकते हैं चैनल को सबस्काइब कर सकते हैं जादा से जादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं फिर आसे किसी सो लगते हुए वलस्ते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूंगा हाजी फिलाल अभी मुझे दें इजाज़त